अफसर और सूर्य दै में एक ही समानता होती है देर करने वाले हमेशा इने खो देते हैं इसलिए सुबह जल्दी उठने की आदर डालो क्योंकि जो वाकई अपना जीवन बदलना चाहते हैं वो ढोंकी नहीं बलकि ठंकी जिंदिगी जीते हैं अंधे को इंद्र धनुष भी काला नजर आता है इसलिए हर किसी से उमीद मत करना कि उसे तुम्हारे बुर नजर आएंगे आगे बढ़ने के लिए एक कसम खाओ बुरे वक्त में जिन्होंने तुम्हें ठुकरा दिया तुम ऐसा वक्त लेकर आओ कि उन्हें तुमसे मिलने के मिट्टी की गुल्लक भी महफूज रखती है जिन्दगी में हर मौके का बेशक फायदा उठाना लेकिन किसी की मजबूरी का कभी फायदा मत उठाना क्योंकि वक्त हमेशा एक सा नहीं रहता उन्हें भी रोना पड़ता है जो दूसरों को रोलाते हैं लेकिन आज के जमाने का तो कड़वा सच ये है कि लोग जितनी जल्दी अपना रंग बदलते हैं उतनी जल्दी तो वक्त भी नहीं बदल पाता किसी के बारे में बहुत जल्द कोई राय मत बनाना खाली बरतन देख कर मत सोचना कि मांगने चला आया हो सकता है वो सब कुछ बांट कर आया हो बात अगर जीवन में तुम्हें आगे बढ़ना है हमेशा जमीन से जोड़े रहिए फूल तभी खिलता है जब वो मिट्टी से जोड़ा हो चाहे टहनी कितनी भी उची हो अगर कोई चीज तुम दिल से चाहते हो तो उसे मांगना बंद कर दो क्योंकि तुम उसे हासिल कर सकते हो जीवन या तो सुईकार किया जा सकता है या बदला जा सकता है अगर सुईकार ना किया जाए तो बदलना आवश्यक है और अगर बदला नहीं जा सकता तो सुईकार करना आवश्यक है वीडियो के अंति में बस इतना कहना चाहूंगा कि सफलता अपने आप चल कर नहीं आती हमें उस तक पहुशना पड़ता है तकदीर के खेल से निराश नहीं होते जिन्दगी में ऐसे कभी उदास नहीं होते हाथों की लकीरों पर क्यों भरोसा करते हो तकदीर तो उनकी भी होती है जिनके हाथ नहीं होते जिनको सपने देखना अच्छा लगता है उन्हें राते छोटी लगती है और जिनको सपने पूरा करना अच्छा लगता है उनको दिन छोटा लगता है इसलिए सपने देखो उन्हें पूरा करो आँखों में उम्मीद के ख्वाब भरो अपनी मनजिल खुद तै करो इस बेदर्द दुनिया से मत डरो शेर भी आगे छलंग मारने के लिए एक कदम पीछे हटाता है इसलिए जब जिन्दगी आपको पीछे धकेलती है तो घबराना नहीं जिन्दगी आपको उची छलंग देने के लिए तैयार है अगर मेरी इन बातों से आप सहमत हैं तो इसको ज्यादा से ज्यादा शेर करके हमारे इस प्रयास का हिस्ता बने और हमेशा ये बात याद रखें कि इस दुनिया में कुछ भी कर पाना असंभव नहीं बस आप सकारात्मक सोच के साथ अपने लक्ष की तरफ बढ़ते चलिए मैं मिलूंगा आप से अगले वीडियो में जो आपके जीवन में सकारात्मकूर्जा को भरते और आपको दिखाए एक सही दिशा सुनते रहिए मन की आवाज